नमस्कार आप देख रहे हैं यूजवल इंडिया और आपके साथ मैं हूँ काजो उनरायन शुरुबात करेंगे खबरों की काजगंच की पठ्याली में 10 फरवरी को होने वाले पीम मोदी की चनावी जनसभाब 11 फरवरी को होगी प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी और मुख्य मंत्री योगी आदेधनात का आगमन अब 10 फरवरी के जगा 11 फरवरी को होगा प्रधान मंत्री के कारक्रम को लेकर बीजेपी नेताओं ने तैयारिया शुरू कर दी हैं प्रधान मंत्री के आगमन से पूर्व केंद्र सुरक्षा एजंसिया सक्री हो गई है और सभास्तल की प्रतेग गतिविधी पर नजर जुमाय हुए है जनसभास्तल से चंद कदमों की दूरी पर हैलिपैट बनाये जा रहे हैं च्थादे की 53 साल बाद ये पहला मौका होगा जोहां देश के प्रधान मंत्री का पठी आली आगमन होगा उसे पहले 1979 में पठी आली में चुराविजन सभा को संबोदित करने के लिए प्रधान मंत्री इंद्रा गांधि का आगमन हुआ था जिसके बाद प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी ने उत्राखंड पंजाब के बाद पश्ची में उत्रप्रदेश के मदाताओं के साथ प्रतियाशियों को भी संबोधित किया मुक्यमंत्री योगी आदितनात के काम को काफी सरहा उन्होंने कहा कि उत्तर प्रदेश की जनता काफी समस्दार है ये परखने के बाद ही किसी भी पर विश्वास करती है उन्होंने कहा कि यूपी परखता सबको है लेकिन विश्वास उसी को देता है जो उसकी उम्मीदों पर खरा उतरता है ये लोग प्रदेश में योगी आदितरा सरकार से पहले अनेक साल विकल्पों की तलाश में रहे अब इनको इस्थाइत्व वाला साशन मिला है उत्तरप्रदेश की जनता को इस थाइत के साथ निरंतरता का विश्वास मिल चुका है पियमोदी ने संभल रामपुर बदायूं की 15 विधान सभाश्यत्रों के साथ जन चौपाल रैली को सबोधित किया 79 मंदलों पर बड़ी LED स्क्रीन लगाकर लोगों को प्रसारन दिखाए गया रैली का संचालन लखनों की वर्चौल रैली स्टूडियो से किया गया मुखे मंत्री योगी आदेशनात का जवासर रैली में चुड़े आज बदायूं सोलर एनर्जी हब बन रहा है आज दाता गंज का सोलर प्रांट बड़े छेत्र को रोशन कर रहा है यहां गावों में कितने घरों तक पाइप से पानी आता था आज हर गर नल से जल के लिए डबल इंजिन की सरकार काम कर रही है माता और बेहनों के उत्तम सेवा का हमारे लिए काम है संबल बदायूं और रामपूर में साथ हजार से जादा गरीबों को पक्ता घर डबल इंजिन की सरकार ने ही दिलाया है पुझवला योजना की वेज़स से इन तीन जीनों में साथ लाग से जादा गरीब बहने अब गैस के चूले पर खाना पकाती हैं साथियों आपको विकास के छोटे से छोटे काम के लिए ये नकली सवाजवादी कितना तरसाते थे वो दिन लोग भूले नहीं है संभल के लोग मेडिकल कॉलेज की मांग सालों साल करते रहे ये मांग डबल इंजिन सरकार ने ही पूरी करने जा रही है यूपी में एक्सप्रेस वे का जाल बिच रहा है इसके इर्दगेर उद्योगों का नेटवर्क बिचने वाला है गंगा एक्सप्रेस वे तो बतायूं के किसानों यहां के नवजवानों के भविश को पुझवल बनाने वाला है वन डिस्ट्रिक वन प्रोड़क के तहट आज हर जिले में पैदा होने वाले उत्पाद को चाहे वो खेत का हो या MSME का उसको प्रोड़सहिद किया जा रहा है गुनोर में इंडर्स्ट्रिल एरिया यहां के युवाओं के लिए रोजगार के नए आउसर देने वाला है चाहते हो गन्ने से इथेनोल और दूसरी सड़ी गली फसलों से बायो फ्यूल बायो फ्यूल बना कर हम इस खेत्र के किसानों को बहतर भविश्ट से जोड रहे हैं यूपी के किसानों का बनाया इथेनोल ये बायो फ्यूल अब देश की गाड़ियों को हवाई जहांजों को चलाने वाला है पांच साल पहले की तुलना में अब यूपी में इथेनोल उत्पादन काफी ज़्यादा हो रहा है इस दौरां लगवग बारा हजार करोड रुपिय का इथेनोल गंड़ना किसानों से खरीदा गया है